Hello everyone, तो आज हम अपने चैप्टर haloalkane and haloarene में लेक्चर नंबर सिक्स पढ़ेंगे एंड इसमें हम फर्दर अपने एसएन रिएक्शन जो है उसको कंटिन्यू करेंगे। हमने लेक्चर नंबर फाइव में जो है various types of factors affecting the rate of SN reaction को डिस्कस किया था। आफ्टर दैट हमने reaction of haloalkanes and haloarenes with magnesium that is metal reaction with metal हमने देखा था एंड ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का फॉर्मेशन हमने सीखा था। हमने ये भी देखा था कि इम्पोर्टेंस ऑफ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या है, हम क्यों इसको इतनी इंपॉर्टेंस देते हैं, क्योंकि ये वेरियस रिएक्शंस में बहुत ही अच्छा रोल प्ले करता है। जब भी हम किसी भी कंपाउंड को जब हम फॉर्मेशन करते हैं तो उसमें ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसके बेसिस पे हमने दो तीन एग्जांपल्स भी किए थे। एंड आफ्टर दैट हम आज डिस्कशन फर्दर कंटिन्यू करते हैं। तो आइए, तो आज जो हम एसएन रिएक्शन पढ़ेंगे that is stereochemistry, that is stereochemistry, stereochemistry of SN reaction. हम यहाँ पर जो है S N one and S N two दोनों की बात करेंगे, तो इन जनरल हम एस एन रिएक्शन बोलते हैं। हम stereochemistry of S N reaction आज डिस्कस करेंगे। तो Stereochemistry क्या है? Stereochemistry बेसिकली आइसोमेरिज्म है, स्टीरियो आइसोमेरिज्म। तो Stereochemistry क्या होता है कि जब भी रिएक्शंस होती हैं तो जो रिएजेंट्स, जो न्यूक्लियोफाइल है या इलेक्ट्रोफाइल है, वो कभी अबव द प्लेन से अटैक होता है, कभी बिलो द प्लेन से होता है। एंड उनका ओरिएंटेशन जो है थ्री डी में वो रिएक्टेंट के अकॉर्डिंग कभी सेम होता है, कभी डिफरेंट हो जाता है। तो उसी को हम Stereochemistry बोलते हैं। हम बेसिकली यहाँ पर stereochemistry of S N one and S N two reaction को बात करेंगे। तो आइए देखते हैं कि stereochemistry of S N one reaction में क्या होगा। First of all S N one की हम बात करेंगे। तो एस एन वन रिएक्शन की हम बात करेंगे। हम एक एग्जाम्पल टेक करते हैं। हमने माना कि लेट से एक example C H three C H C H three and this is X, this is leaving group. एक न्यूक्लियोफाइल है और हमारा ये रिएक्शन जो है एक पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में होगा C H three O H. ये हमारा एक पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट है जो कि हमारा एस एन वन रिएक्शन को फेवर करेगा। तो अब बात आती है कि इसका Stereochemistry से क्या मतलब। इसका मतलब ये है कि जब हम इसके Stereochemistry बेसिस पर क्वेश्चंस करते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसका तो हम पता है कि मैकेनिज्म के थ्रू कि ये leaving group first of all निकलेगा स्टेप वन में, तो C, C H three and H और ये प्लस, यही तो फॉर्म होगा कार्बोकैटायन जो एक इंटरमीडिएट होता है in case of S N one reaction. तो ये इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी टू। इसके बेसिस पर जब हम इसका एक्चुअल स्ट्रक्चर बनाएंगे तो क्या बनेगा, एक प्लेनर मॉलिक्यूल बनेगा, ट्राइगोनल प्लेनर। तो हम एक ट्राइगोनल प्लेनर मॉलिक्यूल्स को बना लेते हैं फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। ये सी एच थ्री, ये इस पर प्लस चार्ज, और इसका जो एक ऑर्बिटल जो होगा वो जो परपेंडिकुलर होगा वो वैकेंट रह जाएगा, क्योंकि इसके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो तो इसने शेयर कर लिए, एंड सिंस ये शेयर कर लिया तो इसके पास जो ऑर्बिटल था जो मतलब शेयर कर दिया, जो जिससे वो पॉजिटिव चार्ज आया, वो ऑर्बिटल इसका ब्लैंक हो गया। अब हमारा न्यूक्लियोफाइल है। अब हमारे इस न्यूक्लियोफाइल के पास दो तरह के पाथ होंगे, एक कि ये इस तरह से अबव साइड से अटैक करे, this is let's say path A, and दूसरा पाथ हो सकता है कि ये बैक साइड से अटैक करे नीचे से प्लेन के, तो ये बी हो सकता है। तो इस तरह से दो तरह से अटैक हो सकते हैं। अगर हम अबव साइड अटैक ले तो C H three, C H three, hydrogen and ये हमारा न्यूक्लियोफाइल ऊपर के साइड से आके लग गया, ये हमारा प्रोडक्ट ए के थ्रू बना है। प्लस हो सकता है कि ये न्यूक्लियोफाइल बिलो से भी अटैक करे, बिल्कुल हो सकता है। तो जब बिलो से अटैक करेगा तो ये हाइड्रोजन ऊपर चला जाएगा, न्यूक्लियोफाइल नीचे आएगा। तो आप कहेंगे सर इसमें फ़र्क क्या है, बोथ आर सेम। तो इसमें बात यह है कि इसमें जो है हमने सारे मॉलिक्यूल्स को नॉर्मल बॉन्ड लाइन के थ्रू रिप्रेजेंट किए हैं। इसको जब थ्री डी रिप्रेजेंटेशन क्वेश्चन में दिया जाता है तब इसका effect most of the time देखा जाता है। For example C H three C C H three, this is X and this is let's say C H three again, या फिर हम सी एच थ्री इसको ना लें, कुछ डिफरेंट कंपाउंड ले लेते हैं ताकि हमारा डिस्कशन अच्छे से हो। तो हम क्यों ना इसको हाइड्रोजन ले लें, यहाँ पर सिर्फ हमारा हाइड्रोजन है। अब ये जो स्ट्रक्चर है इसको हम wedge dash स्ट्रक्चर बोलते हैं, इसे हम wedge dash स्ट्रक्चर बोलते हैं। अब इस wedge dash प्रोडक्ट का जब इसका हम जब रिएक्शन कराएंगे न्यूक्लियोफाइल से, तो इसमें क्या होता है कि दो प्रोडक्ट फॉर्म होते हैं एस एन वन रिएक्शन में, जिसको हम रेसिमाइजेशन रिएक्शन भी बोलते हैं। इसमें जो होता है एक रेसमिक प्रोडक्ट बनता है। रेसमिक प्रोडक्ट किसे बोलते हैं मैं आपको बताता हूँ कि एक बार न्यूक्लियोफाइल इसी लिविंग ग्रुप के साइड से अटैक करे, मतलब बिलो द प्लेन से, तो एक हमारा हाइड्रोजन, ये हमारा जो मॉलिक्यूल है, ये कंपाउंड जो सी एच थ्री है सब्स्टिट्यूएंट, ये हमारा अबव द प्लेन ही रहा, एंड ये लिविंग ग्रुप जो है बिलो द प्लेन, ये यहीं से निकला और न्यूक्लियोफाइल नीचे से ही अटैक करके यहाँ पर अटैच हो गया। प्लस दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है, दूसरा कंडीशन ये हो सकता है कि ये न्यूक्लियोफाइल नीचे से अटैक ना करके ऊपर से अटैक करें। तो जब ये ऊपर से अटैक करेगा तो जो हम नॉर्मल बॉन्ड लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं ये सारे groups as it is same होते हैं, फ़र्क बस इन दोनों में आता है, एक above the plane and below the plane में। जब ये सेम तरह से अटैक करेगा जिधर से लिविंग ग्रुप है तो एग्जैक्टली सेम आपका एडिशन टाइप, मतलब जो सब्स्टिट्यूएंट होता है वो न्यूक्लियोफाइल वो ऐड होता है। बट जो अबव टाइप से, जब अबव साइड से अटैक करेगा तो इन दोनों में एक्सचेंज हो जाता है। जो यहाँ अबव द प्लेन है वो बिलो द प्लेन आ जाता है, एंड जो बिलो द प्लेन जो न्यूक्लियोफाइल को है, यहाँ पर जो सब्स्टिट्यूएंट आता है न्यूक्लियोफाइल वो अबव द प्लेन से आता है। तो इन दोनों में ये फ़र्क है कि इस केस में सी एच थ्री प्लेन के ऊपर लाई करता है and in this case C H three जो है वो प्लेन के नीचे लाई करता है। फॉर एग्जाम्पल, तो आइए देखते हैं कि एक्चुअली इन दोनों में डिफरेंस क्या है। ये एक प्लास्टिक मॉडल मैंने बना रखा है, इस मॉडल से हम समझते हैं कि above the plane and below the plane का क्या मतलब है। अब जब इस प्लास्टिक मॉडल को देखेंगे तो ये जो रेड वाले जो हैं, ये जो रेड से रिप्रेजेंट किए गए हैं, जो रेड बॉल है, इसको हम लेट्स से सी एच थ्री मॉलिक्यूल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये हमने माना कि सी एच थ्री जो है वो रेड से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जो येलो है उसको हम न्यूक्लियोफाइल रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एंड जो ब्लू कलर है दैट इज हाइड्रोजन। ये कुछ हमारा, हमने ये लेट से मान लिया कि कुछ इस तरह का है। ये जो, जो प्लास्टिक मॉडल है ये कार्बन मतलब एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड का है, मतलब टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट करता है जो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो इन दिस केस एक सी एच थ्री एंड एक हाइड्रोजन मैंने एज इट इज सेम रखा। इन दिस केस अगर हम बी को ध्यान से देखें तो सी एच थ्री और हाइड्रोजन, सी एच थ्री एक रेड वाला एंड एक हाइड्रोजन, ये प्लेन में लाई करेंगे। जब ये प्लेन में लाई करेंगे तो ये जो येलो वाला है, जो न्यूक्लियोफाइल है, वो देखिए इस प्लेन के ऊपर आ रहा है। आप इस तरह से देखिए, ये प्लेन के क्या है, ऊपर है, जो न्यूक्लियोफाइल है ये प्लेन के ऊपर है, एंड जो दूसरा सी एच थ्री ग्रुप है ये डाउन जा रहा है। जब आप इन दोनों को जब प्लेनर बनाएंगे तो ये जो है डाउन साइड, नीचे के साइड जा रहा है। तो जो ऊपर के साइड आता है उसे हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, एंड जो नीचे के साइड जाता है उसको हम डैश लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ कि ये सी एच थ्री है, ये हाइड्रोजन है। हमने ये अज्यूम किया कि जो रेड वाली बॉल है वो सी एच थ्री मॉलिक्यूल है, जो ब्लू वाली बॉल है वो हाइड्रोजन है। जब ये एक प्लेन में आएंगे कुछ इस तरह से, तो ये एक बॉल ऊपर की तरफ आया है लाइक दिस। ये जो बॉन्ड एक रिप्रेजेंट कर रहे हैं सिंगल बॉन्ड, ये जो है एक अबव साइड आ रहा है। तो इसको हम जो है एक स्ट्रॉन्ग लाइन, तो जो ये अबव साइड आ रहा है इसको हम कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, एंड जो बिलो जा रहा है, जो बिलो साइड, जो नीचे के साइड जा रहा है इस कार्बन के थ्रू, उसको हम डैश लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं। ये रिप्रेजेंटो-, रिप्रेजेंटेशन होती है wedge dash फार्मूला की। अगर हम देखें तो सी एच थ्री और हाइड्रोजन को हमने सेम रखा, सी एच थ्री और हाइड्रोजन हमने सेम रखा, ये सी एच थ्री एंड ये हाइड्रोजन, ये जो रहा वो सेम रहा, और इन दोनों ग्रुप्स को आपस में एक्सचेंज किए, क्योंकि जब हम ए वाले मॉलिक्यूल को देखें तो अब हमारा सी एच थ्री जो है वो अबव द प्लेन है। तो अबव द प्लेन के लिए हम उसको सी एच थ्री को ऊपर लाना होगा, एंड येलो वाले को जो न्यूक्लियोफाइल को रिप्रेजेंट कर रहा है वो बिलो द प्लेन है। तो इसके लिए क्या करना होगा, इसके लिए इन दोनों को एक्सचेंज करना होगा। एंड एक्सचेंज करने के लिए लेट्स से इस मॉलिक्यूल को निकाल कर मैं कुछ इस तरह से लगा दूं, तो इस मॉलिक्यूल को फिर से बनाने के लिए जो ए मॉलिक्यूल है, अब in this case C H three ऊपर आ गया एंड न्यूक्लियोफाइल नीचे चला गया। तो आप इन दोनों केस में देखिए तो बी वाला अगर ए के जैसा ही होता तो हमें इन दोनों बॉन्ड्स को चेंज क्यों करना पड़ता? अगर ये दोनों एक ही चीज़ को रिप्रेजेंट करते तो हम दोनों, हम लोगों को ये इन दोनों बॉल्स को एक दूसरे से इंटरचेंज करने की क्या ज़रूरत थी? इसको हम वैसे भी रोटेट कर दे तो हो जाता है, बट ऐसा नहीं है। इसीलिए ये एक्चुअल में जो ए एंड बी दिख रहे हैं, ये आपस में मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम है दोनों का, बट एक्चुअल में ये दोनों मॉलिक्यूल्स जो हैं वो एग्जैक्टली सेम नहीं है। इस तरह के मॉलिक्यूल्स को हम स्टीरियो आइसोमर्स बोलते हैं। इस तरह के मॉलिक्यूल्स को हम स्टीरियो आइसोमर्स बोलते हैं, जो दिखते तो हैं एक जैसे बट उनका एक जैसा नहीं होता है व्यवहार, जिसे हम बोल सकते हैं व्यवहार, वो एक तरह से रिएक्ट नहीं करते एक जैसे, वो एक्चुअल में आपको दिखेंगे। तो इसको बोलते हैं हम थ्री डी ओरिएंटेशन। जब हम थ्री डी में एज्यूम करते हैं तो ये वाले मॉलिक्यूल जो अबव द प्लेन है वो in this case below the plane है, एंड इसमें जो बिलो द प्लेन है वो in this case above the plane है। ये समझ में आया कि ए और बी में क्या डिफरेंस है। ए और बी सेम तरह के मॉलिक्यूल दिखते हैं बट एक्चुअल में ये सेम तरह के मॉलिक्यूल नहीं है। A and B are isomers, and isomers में अगर हम इसको डिवीजन करें तो ये एक तरह के स्टीरियो आइसोमर्स हैं, क्योंकि इनकी कनेक्टिविटी भी सेम है। इधर भी सी एच थ्री, ये जो कार्बन है दो मिथाइल ग्रुप से, एक हाइड्रोजन से एंड एक न्यूक्लियोफाइल से अटैच्ड है, एंड सिमिलरली ये कार्बन जो है दो मिथाइल ग्रुप, एक न्यूक्लियोफाइल एंड एक हाइड्रोजन से अटैच्ड है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कनेक्टिविटी सेम है, कनेक्टिविटी में कोई डिफरेंस नहीं है। जो एटम्स इससे कनेक्टेड है या फिर मॉलिक्यूल्स, वो सेम मॉलिक्यूल इससे भी कनेक्टेड है। फ़र्क बस इतना है कि वो थ्री डी में जो थ्री डी स्ट्रक्चर जब देखा जाए तो उनका स्ट्रक्चर डिफरेंट आता है। एंड इस तरह के जो प्रोडक्ट्स फॉर्म होते हैं एक ही सॉल्यूशन में, इनको हम इनेंसियोमर्स बोलते हैं। इनको हम इनेंसियोमर्स बोलते हैं। इनेंसियोमर्स बेसिकली इनका कॉन्फ़िगरेशन जस्ट अपोजिट होता है। अभी कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है ये हम बाद में डिस्कस करेंगे, बट हाल फिलहाल आप इतना ध्यान दें कि ये जब भी एस एन वन रिएक्शन होगा तो हमेशा दो प्रोडक्ट बनेंगे। फ़र्क बस इतना है कि जब भी आपको wedge dash फार्मूला दें या फिर कोई और फार्मूला दे, मैं एक दो और फार्मूलाज के बारे में डिस्कस करूंगा, अगर उस तरह के फार्मूले दें तो हमें दो प्रोडक्ट बनाने होते हैं। अदरवाइज अगर इस तरह के मॉलिक्यूल दिए जाएँ कंपाउंड, लाइक जैसे मैंने पिछले एग्जांपल्स में जिस तरह से कराया हूँ, अगर उस तरह के दिए जाएं लाइक दिस, तो हमारा एक मॉलिक्यूल ही बनाए हम तो भी हमारा आंसर करेक्ट होगा, क्योंकि अब इस तरह से इसमें डिसाइड करना मुश्किल है कि कौन मॉलिक्यूल अबव द प्लेन है एंड कौन बिलो द प्लेन है। क्या मेरी बात यहाँ पर क्लियर हुई है? अगर हुई है तो आइए मैं एक और दो एग्जांपल्स लेता हूँ ताकि इससे आप क्लियर हो सके। एक एग्जांपल लेते हैं, let's say this is C H three, इससे हमारा कनेक्टेड है फिनाइल ग्रुप एंड इससे कनेक्टेड है हमारा सी एच थ्री। जो अबव द प्लेन है वो है हमारा सी एल एंड जो बिलो द प्लेन है वो है हमारा लेट्स से हाइड्रोजन ही मान लेते हैं। एक ये हमारा मॉलिक्यूल गिवन है, इसकी हम रिएक्शन एक ओ एच माइनस से कराते हैं जो एक न्यूक्लियोफाइल है, और हमें ये गिवन है कि ये जो रिएक्शन है वो एस एन वन मैकेनिज्म के थ्रू हो रही है और इसका हमें प्रोडक्ट बनाना है। तो अगर आप ध्यान से देखिए कि ये जो दिया हुआ है एक wedge dash फार्मूला में गिवन है, wedge dash फार्मूला, इस तरह के फार्मूले को हम wedge dash फार्मूला बोलते हैं, जिसमें दो जो है प्लेन में लाई करते हों, दो मॉलिक्यूल, एक अबव द प्लेन लाई करता हो लाइक दिस रिप्रेजेंट किया जाता है, एंड एक जो है वो डैश लाइन से रिप्रेजेंट किया जाता है जो बिलो द प्लेन होता है। अब ये ओ एच माइनस जो है ये दो तरह से अटैक करेगा। एक अटैक होगा कि जिस तरह से सी एल निकले सेम उसी डायरेक्शन से ये अटैक करके एंड उसी साइड से ये लग जाए। तो ये फिनाइल ग्रुप, फिनाइल ग्रुप हम बेसिकली बेंजीन को बोलते हैं, आप इससे कंफ्यूज ना हो। अब इतने बड़े स्ट्रक्चर बनाने से अच्छा होता है कि हम इसको फिनाइल ग्रुप बोलते हैं, तो आप इस बात से ज़रा सा भी कंफ्यूज ना हो कि ये फिनाइल क्या है। पी एच से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं, बेंजीन ग्रुप। जब किसी से भी बेंजीन ग्रुप अटैच्ड होता है तो इसको हम फिनाइल बोलते हैं, लेकिन जब ये अटैच्ड हो तभी बोलते हैं, जब ये सेपरेट हो तब इसको हम फिनाइल नहीं बोलते हैं। तो ये इससे अटैच्ड है बेंजीन, तो इसको हमने इसको फिनाइल नाम दिया। सी एच थ्री सेम रहा। जब भी आप इस तरह के जब रिएक्शंस कराएं तब इतना ध्यान दें कि जो प्लेन में लाई करते हैं मॉलिक्यूल्स उनको हमें सेम रखना है, उनसे हमें कोई भेदभाव नहीं करना। प्रॉब्लम बस इन दोनों में है। एक बार आपको करना है कि जिधर से लिविंग ग्रुप निकला उधर से ही आपको न्यूक्लियोफाइल ऐड करना है, एंड जो दूसरा प्रोडक्ट बनाना है उसमें नीचे से अटैक करना है या ऊपर से करना है। In this case just opposite आपको कर देना है, आप इतना ध्यान दें।
In this case first case क्या बनता है, फर्स्ट केस बनता है कि OH माइनस Cl माइनस जिस तरह से निकलेगा उसी डायरेक्शन से OH माइनस आके लग जाए, मतलब जो अबव द प्लेन Cl था वो OH अबव द प्लेन आ जाए and below the plane hydrogen as it is रह जाए, प्लस ये PH ये CH3, हमने इससे कोई छेड़छाड़ नहीं किया। अब हमने एक बार अटैक इस साइड से करा चुके हैं, तो अब हम हाइड्रोजन के साइड से अटैक कराएंगे। तो जब हम हाइड्रोजन के साइड से अटैक कराएंगे तो ये हाइड्रोजन शिफ्ट होके यहाँ आ जाएगा। जब हम हाइड्रोजन से साइड से अटैक कराएंगे तो OH जो है नीचे से आएगा, हाइड्रोजन क्योंकि बिलो साइड है तो ये बिलो के साइड से ही आएगा। अब हाइड्रोजन को अबव द साइड हम लिख देंगे। ये हमारा कंपाउंड ए बना, ये बी बना, एंड अगर इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप पूछा जाए तो A and B are known as enantiomers. ये एक दूसरे के इनेंसियोमर्स होते हैं। एंड इसका जो सॉल्यूशन बनता है टोटल, मतलब जिस बीकर में ये फॉर्म हो रहे हैं, जिस भी बीकर में ये रिएक्शन कराई जा रही है, उस पूरे सॉल्यूशन को जो हम बोलते हैं, उस पूरे सॉल्यूशन को बोलते हैं हम रेसमिक मिक्सचर। हाल फिलहाल के लिए आपके लिए इतना ही इम्पोर्टेंट है। अब आप इसके डीपली मत जाइएगा क्योंकि ये सारी चीज़ें इलेवेंथ के बेसिक के हैं और आप डीपली जाएंगे तो हो सकता है कि आपको ट्वेल्थ में, क्योंकि ट्वेल्थ का सिलेबस भी आपको देखना है तो समस्या हो। इसलिए बेहतर होगा कि जितनी चीज़ें आपको बताई जा रही हैं आप उतना अगर ध्यान दें तो आपको ट्वेल्थ में कोई समस्या नहीं आएगी, इस बात की मेरी गारंटी है। क्योंकि जो बेसिक चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, जो यूज होने वाले हैं, जो रिएक्शंस में यूज होते हैं, उनको मैंने डिस्कस कर लिया है या डिस्कशन करूँगा। जो अभी हो गए हैं और जो नहीं हुए उन्हें हम फर्दर डिस्कस करेंगे। तो जो ये stereochemistry of S N one reaction थी, जिसमें हमें अगर थ्री डी स्ट्रक्चर दिया हो किसी भी कंपाउंड का और उसमें हम एस एन वन रिएक्शन कराते हैं तो दो प्रोडक्ट फॉर्म होते हैं, A and B. A and B में अगर रिलेशनशिप पूछा जाए तो उन्हें हम इनेंसियोमर्स बोलते हैं, एंड अगर पूरे सॉल्यूशन को पूछा जाए तो उस सॉल्यूशन को हम रेसमिक मिक्सचर का नाम देते हैं। इन दो पॉइंट्स को आप ध्यान दें। एंड एक और पॉइंट जो है वो ए एंड बी का फॉर्मेशन, कि जो प्लेन में लाई करते हैं उन मॉलिक्यूल से हमें कोई समस्या नहीं है, वो molecule as it is same में लाई करेंगे प्लेन में ही। फ़र्क बस इतना है कि एक बार जो है न्यूक्लियोफाइल लिविंग ग्रुप के साइड से अटैक करे एंड दूसरी साइड उसके अपोजिट साइड से, मतलब अगर न्यूक्लियोफाइल अबव द प्लेन है, अगर leaving group above the plane है, तो एक बार nucleophile above the plane attack करे और अटैच हो लाइक दिस, एंड दूसरा जो कंपाउंड बनेगा उसमें बिलो साइड अटैच हो। ये एक एग्जांपल था हमारा जिसमें हमने लिविंग ग्रुप को अबव द प्लेन लिया था। एक और एग्जांपल डिस्कस कर लेता हूँ हम, जिसमें हम लिविंग ग्रुप को बिलो द प्लेन लेते हैं। Let's say this is CH3, this is deuterium, above the plane हमारा हाइड्रोजन है, नहीं सॉरी हाइड्रोजन नहीं, हाँ हाइड्रोजन है, क्योंकि बिलो द प्लेन हम लिविंग ग्रुप ले रहे हैं लाइक दिस ब्रोमीन। अब ये कंपाउंड जब OH माइनस के साथ रिएक्ट करेगा तो SN1 रिएक्शन होगी। आपको ये क्वेश्चन में गिवन होगा कि SN1 रिएक्शन होगी और नहीं होगी, तो आप फर्दर देख सकते हैं कि उसमें SN1 पॉसिबल है या नहीं है। हाल फिलहाल ये क्वेश्चन में गिवन है, मान लीजिए कि इसका जो है SN1 हो रहा है रिएक्शन SN1 मैकेनिज्म के थ्रू। अब इस इन दिस केस ब्रोमीन जो लिविंग ग्रुप है ये बिलो द प्लेन लाई करता है, तो जो फर्स्ट प्रोडक्ट बनेगा वो हमारा एज इट इज हम सेम बना देंगे। ब्रोमीन बिलो साइड है तो हम बिलो साइड से ही OH को अटैच कर देंगे एंड हाइड्रोजन हमारा एज इट इज सेम रहेगा। प्लस जो दूसरा कंपाउंड बनेगा उसमें जो है CH3 ड्यूटेरियम जो प्लेन में लाई कर रहे थे हमने उन्हें प्लेन में रखा, उनसे कोई छेड़छाड़ नहीं। फर्क बस इतना है कि जब ये बिलो द प्लेन से अटैक किया OH माइनस तो ये सेम साइड से अटैक किया जिधर से ब्रोमीन निकला। सेकेंड चॉइस क्या है? सेकेंड चॉइस ये है कि अबव द प्लेन से अटैक करे, तो जब ये अबव द प्लेन से अटैक करेगा तो ये हाइड्रोजन शिफ्ट करके बिलो द प्लेन आ जाएगा, तो हाइड्रोजन हमारा बिलो द प्लेन आ जाएगा और OH जो है हमारा अबव द प्लेन चला जाएगा। A एंड B दो प्रोडक्ट फॉर्म हुए, both are enantiomers of each other, enantiomers of each other and both are, अगर हम सॉल्यूशन की बात करें तो पूरे सॉल्यूशन को हम रेसमिक मिक्सचर बोलेंगे, ठीक।
अब मैं यहीं पर कायरलिटी की मैं कुछ बातें कर लूँ कि कायरलिटी किसे बोलते हैं। कुछ मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कायरल होते हैं एंड कुछ होते हैं जो अकायरल होते हैं। अब ये कायरल एंड अकायरल क्या होता है, आप बेसिक चीज़ें आप ध्यान दें कि जब भी किसी कार्बन से कार्बन वो टेट्राहेड्रल होने चाहिए, मतलब एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होना चाहिए, लाइक दिस, जैसे ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है, ये हमारा अबव द प्लेन, ब्रोमीन हमारा बिलो द प्लेन। और ये जो कार्बन है अगर इसको टेट्राहेड्रल बनना है तो चार ग्रुप्स होने चाहिए। ये चारों ग्रुप्स अगर हम A B C D naming करें तो A should be not equal to B, B should be not equal to C and C not should be equal to D. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि इस कार्बन से अगर डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स अटैच्ड हों, मतलब चार ग्रुप अटैच्ड होंगे, अगर चारों डिफरेंट हों तो वो मॉलिक्यूल जो होता है वो कायरल होता है, जिसे हम ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड बोलते हैं। इस तरह के मॉलिक्यूल्स कायरल होते हैं एंड इस तरह के मॉलिक्यूल्स जो मॉलिक्यूल्स कायरल होते हैं उन्हें हम ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड बोलते हैं। क्या मेरी बात क्लियर है? अगर क्लियर है तो एक इंपॉर्टेंट नोट मैं आपको लिखवाना चाहूँगा कि जब भी हम इनेंशियोमर्स का फॉर्मेशन करेंगे तो इनेंशियोमर्स तभी फॉर्म होंगे, ये दो मॉलिक्यूल्स तो फॉर्म होंगे, बट ये इनेंशियोमर्स तब होंगे जब ये मॉलिक्यूल जो रिएक्ट कर रहा है वो कायरल हो। मतलब, मतलब ये कि ये चारों ग्रुप्स अलग-अलग हों। अगर ये चारों ग्रुप्स अलग होंगे, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होगा, तो जो एस एन वन रिएक्शन के थ्रू बनेंगे दो प्रोडक्ट्स वो एक दूसरे के इनेंशियोमर्स होंगे। ऑल्दो ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, बट अगर आप इसको ध्यान में रख सकें तो अच्छी बात, न रख सकें तो भी कोई समस्या वाली बात नहीं है, क्योंकि इस टॉपिक के बेसिस पर इतने क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते, तो आप इस टॉपिक्स को उतना अगर ध्यान न भी दे तो भी कोई दिक्कत नहीं। बट यस, आपको इस बात को ध्यान देना है कि एस एन वन रिएक्शन के थ्रू एक बार अटैक अबव द प्लेन से होता है एंड एक बार अटैक बिलो द प्लेन से होता है और दो प्रोडक्ट्स हमें फॉर्म होते हैं। अब ये तो डिस्कशन हुआ हमारा एस एन वन की Stereochemistry का। अब stereochemistry of S N two reaction को भी हम डिस्कस कर लेते हैं।
Stereochemistry of SN2 reaction. हम एक एग्जांपल लेते हैं CH3, CH2 and X। कुछ इस तरह से होगा कि C, इससे एक CH3 अटैच्ड होगा, एक हाइड्रोजन होगा, एक X होगा एंड एक हाइड्रोजन होगा। इसको जब हम ओपन स्ट्रक्चर में बनाएंगे तो अब हम क्या करते हैं कि SN2 रिएक्शन में न्यूक्लियोफाइल होता है, बट न्यूक्लियोफाइल जो है वो इस लिविंग ग्रुप के निकलने से पहले ही अटैक कर देता है, जिससे कि एक ट्रांजिशन स्टेट फॉर्म होती है। इसका मैंने डिस्कशन किया है आपसे। तो जब ट्रांजिशन स्टेट फॉर्म होती है तो वो कुछ इस तरह से होती है कि यहाँ पर है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, ये हो गया हमारा CH3, ये ऊपर से एंड ये नीचे से। अब इसमें क्या होता है कि जो X है, ये हम मान लेते हैं X है, तो ये X हमारा अभी टूट के निकल रहा होता है, अभी कंप्लीटली गया नहीं होता है, तब तक ये न्यूक्लियोफाइल जो है ये बैक साइड से अटैक करता है। ये न्यूक्लियोफाइल का अटैक हो गया और इसी को हम ट्रांजिशन स्टेट बोलते हैं। sp2 हाइब्रिडाइज्ड होता है ये ट्रांजिशन स्टेट। अब क्या होता है कि ये X जो है निकलता है टोटली एंड ये न्यूक्लियोफाइल टोटली फॉर्म होता है एंड प्रोडक्ट कुछ इस तरह का फॉर्म होता है CH3 एंड न्यूक्लियोफाइल। ये तो हो गई हमारी बेसिक मैकेनिज्म। अब अगर हम 3D स्ट्रक्चर की बात करें तो इस इन दिस केस SN2 की Stereochemistry उतनी डिफिकल्ट नहीं होती, इनफैक्ट डिफिकल्ट तो SN1 की भी नहीं होती अगर अच्छे से समझ में आ जाए तो। बट Stereochemistry of SN2 रिएक्शन में सिर्फ एक ही प्रोडक्ट फॉर्म होता है। Let's say this is CH3, this is hydrogen. हमने अबव द प्लेन कोई लिविंग ग्रुप X रखा एंड बिलो द प्लेन हमने ड्यूटेरियम को रखा। ये एक मॉलिक्यूल है, कुछ इस तरह से इसकी अरेंजमेंट है, आपको क्वेश्चन गिवन है। प्लस एक न्यूक्लियोफाइल आया, SN2 reaction हो रही है, ये आपको मान लीजिए गिवन है कि SN2 reaction हो रही है और आपको प्रोडक्ट बनाना है। अगर आपको नॉर्मल बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन में स्ट्रक्चर गिवन हो तो आप नॉर्मली एक प्रोडक्ट बना दें कुछ इस तरह का और आपका आंसर बिल्कुल सही होगा। लेकिन अगर आपका क्वेश्चन wedge dash फॉर्म में आए तो इन दैट केस आपको भी आंसर अपना wedge dash फॉर्म में ही करना होता है। तो अगेन हमें जो भी एटम्स या मॉलिक्यूल प्लेन में लाई कर रहे हैं, जैसे सी एच थ्री एंड हाइड्रोजन जो प्लेन में लाई करते हैं हम उनको स्ट्रेट बॉन्ड से रिप्रेजेंट करते हैं। तो एज इट इज हम सेम रखेंगे। अब मैंने आपको इसमें बताया कि जो न्यूक्लियोफाइल का अटैक है वो जस्ट बिलो से होता है, मतलब हैलोजन मतलब जो लिविंग ग्रुप है उसके जस्ट अपोजिट होता है। तो अब बस इतना याद रखें कि अगर living group above the plane है तो न्यूक्लियोफाइल बिलो द प्लेन लगेगा, न्यूक्लियोफाइल बिलो द प्लेन लगेगा एंड जो बिलो द प्लेन रहेंगे एटम या मॉलिक्यूल वो अबव द प्लेन शिफ्ट हो जाएंगे। बस यही हमारा प्रोडक्ट सिंगल प्रोडक्ट फॉर्म होता है। और इस तरह के रिएक्शन को हम इन्वर्जन बोलते हैं, इसको हम वॉल्डन इन्वर्जन बोलते हैं, क्योंकि इसमें जो लिविंग ग्रुप है वो निकला एंड इसके जस्ट अपोजिट साइड से न्यूक्लियोफाइल का अटैक हुआ एंड कुछ इस तरह का कंपाउंड फॉर्म हुआ। इस रिएक्शन को हम SN2 रिएक्शन बोलते हैं। एंड जो इसमें इन दिस के Stereochemistry जो चेंजिंग हो रही है हम इसको वॉल्डन इन्वर्जन का नाम देते हैं, इसे हम वॉल्डन इन्वर्जन बोलते हैं। ठीक, इसमें सिंगल प्रोडक्ट फॉर्म होता है, इसमें SN1 की तरह दो प्रोडक्ट फॉर्म नहीं होते हैं, इसलिए इसमें कंफ्यूजन नाम की कोई चीज़ नहीं होनी चाहिए। आप बस इतना ध्यान दें कि जिधर से लिविंग ग्रुप निकलेगा ये उसके जस्ट अपोजिट साइड से अटैक करेगा। अगर लिविंग ग्रुप हमारा अबव द प्लेन है तो ये बिलो द प्लेन अटैक करेगा, एंड अगर लिविंग ग्रुप हमारा बिलो द प्लेन है तो ये अबव द प्लेन से अटैक करेगा। For example C, let's say CH3, this is hydrogen, and this is phenyl and this is bromine. एक न्यूक्लियोफाइल, हमने न्यूक्लियोफाइल को मान ला OH माइनस। SN2 reaction हो रही है एज गिवन, आपको क्वेश्चन में गिवन होगा। अगर SN2 reaction हो रही है तो आप इतना ध्यान दें कि वॉल्डन इन्वर्जन होगा ही होगा। और वॉल्डन इन्वर्जन का मतलब होता है कि जो न्यूक्लियोफाइल का अटैक होगा वो just opposite of leaving group होगा। अगर लिविंग ग्रुप सिंस इसमें बिलो दी प्लेन है तो जो न्यूक्लियोफाइल का अटैक होगा वो अबव द प्लेन से होगा। तो प्रोडक्ट जो फॉर्म होगा वो ये होगा कि C H three hydrogen same रहेंगे एंड जो ये न्यूक्लियोफाइल है वो बिलो द प्लेन ना होकर ये अबव द प्लेन जाएगा। OH यहाँ पर लग गया एंड जो फिनाइल है ये शिफ्ट होके नीचे चला जाएगा। इसको हम वॉल्डन इन्वर्जन बोलते हैं। क्या मेरी बात याद रहेगी आपको? तो आइए एक और एग्जाम्पल को डिस्कस कर लेते हैं। Let CH3 deuterium CH2 CH3 and जो बिलो द प्लेन है वो है OH, और जो हम रिएक्शन करा रहे हैं वो HBr से करा रहे हैं। इस तरह के रिएक्शंस मैंने आपको बताए थे। HBr मतलब एसिड है, H plus Br minus, ये हमारा न्यूक्लियोफाइल की तरह अटैक करेगा। बिफोर दैट OH माइनस एक बैड लिविंग ग्रुप है, तो फर्स्ट ऑफ इसके पास लोन पेयर है, तो ये हाइड्रोजन इससे लोन पेयर से अटैच हो जाएगा और कुछ इस तरह का फॉर्मेशन होगा कि CH3 ड्यूटेरियम एंड जो बिलो द प्लेन OH है उससे प्लस चार्ज आ गया ऑक्सीजन पर। अब ये यहाँ से निकलेगा, न्यूक्लियोफाइल जो Br माइनस है उसका अटैक होना है तो अपोजिट साइड से होगा, जिधर से लिविंग ग्रुप निकल रहा है उसके जस्ट अपोजिट साइड से। एंड जो प्रोडक्ट फॉर्म होगा वो कुछ इस तरह से होगा, वॉल्डन इन्वर्जन होगा CH3 ड्यूटेरियम, और ये बिलो द प्लेन से लिविंग ग्रुप निकला तो ये अबव द प्लेन आएगा Br, एंड जो अबव द प्लेन होगा वो शिफ्ट होके बिलो द प्लेन चला जाएगा CH2 and CH3।
इसे ही हम वॉल्डन इन्वर्जन बोलते हैं। ये थी हमारी stereochemistry of S N one and S N two reaction. अब एक दूसरा केस जो आता है, जो एक इम्पॉर्टेंट है थ्री डी स्ट्रक्चर में, फिशर फॉर्म जिसे हम बोलते हैं, एक प्लस साइन से रिप्रेजेंट किया जाता है, C H three hydrogen deuterium bromine plus O H minus एक न्यूक्लियोफाइल, एंड ये गिवन है कि ये जो रिएक्शन हो रही है वो एक एस एन टू रिएक्शन है और इसमें हमें वॉल्डन इन्वर्जन कराना है, क्योंकि हमें पता है कि एस एन टू रिएक्शन अगर होनी है तो वॉल्डन इन्वर्जन होगा ही होगा। इसको आप कुछ इस तरह से इमेजिन कर सकते हैं कि ये सी है, इसे एक सी एच थ्री अटैच्ड है, एक हाइड्रोजन है, एक बी आर है एंड एक ड्यूटेरियम है। ये बेसिकली पॉइंट जो है एक कार्बन को रिप्रेजेंट करता है। इस तरह के फॉर्म को हम फिशर फॉर्म बोलते हैं, इसको हम फिशर फॉर्म बोलते हैं। अभी मैं आपको कन्वर्जन भी सिखाऊंगा कि अगर कहीं आपको wedge dash में अगर गिवन है और उसको आप फिशर फॉर्म में अगर कन्वर्ट करना चाहें तो भी हो सकता है, इनका इंटर कन्वर्जन होता है। बट बिफोर दैट इसको हम देख लेते हैं कि इसमें एस एन टू रिएक्शन कैसे होती है। अब हमने मान लीजिए हम तो पढ़ के गए wedge dash फार्मूला और क्वेश्चन आ गया फिशर फार्मूला का, तो हमें ये भी आना चाहिए क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट है। तो एस एन टू के केस में हमें पता है कि वॉल्डन इन्वर्जन होगा ही होगा। तो जिधर से लिविंग ग्रुप अटैच्ड है उसको उस साइड को छोड़ के हम बाकी के मॉलिक्यूल्स को एज इट इज सेम रख देंगे। फॉर एग्जांपल ये जो ब्रोमीन है ये राइट साइड है, तो right side and left side molecules को छोड़ के बाकी जो मॉलिक्यूल्स है जो वर्टिकली हैं इनको हम एज इट इज सेम लिख देंगे। हमने क्योंकि ये लिविंग ग्रुप थे तो लिविंग ग्रुप एंड हाइड्रोजन को हमने सेम रखा, मतलब इस बॉन्ड को हमने कोई अभी रोटेशन नहीं किया। सी एच थ्री और ड्यूटेरियम हमने सेम रखा। अब हमें पता है कि ओ एच माइनस जो है बैक साइड से अटैक करेगा। बैक साइड का अटैक क्या है, अगर ब्रोमीन इधर है तो ओ एच इस साइड से अटैक करेगा। अब तो आपको प्रोडक्ट कुछ कुछ इमेजिन होने लगा होगा, कैसे कि ओ एच जब इधर से ब्रोमीन निकलेगा तो ओ एच इधर से आएगा, तो ओ एच हमारा अगर राइट साइड है तो लेफ्ट साइड से आया और इस हाइड्रोजन को शिफ्ट करके ये राइट साइड भेज देगा, तो ये हमारा प्रोडक्ट फॉर्म होगा।
अगर यही लिविंग ग्रुप अबव साइड होता है, लेट्स से B R, hydrogen, C H three and deuterium, similar हम ओ एच माइनस से रिएक्शन कराएं, एस एन टू रिएक्शन ही हो, तो अब क्या होगा? अब ये जो लिविंग ग्रुप है ये अबव साइड है, मतलब इसके अपोजिट हमें रिएक्शन कराना है, तो हम बिलो साइड से अटैक कराएंगे, ये ब्रोमीन हमारा निकल जाएगा। हमारा हाइड्रोजन एंड सी एच थ्री को हम कुछ नहीं करेंगे क्योंकि ये उसके साइड के नहीं है, जो इसके साइड के होंगे या अपोजिट होंगे उसी को हम इफेक्ट करेंगे। तो अब ये अबव साइड था तो OH जो है बिलो साइड से अटैक करेगा और अटैक जब ये निकल जाएगा तो ये ऐड हो जाएगा और ड्यूटेरियम को ये शिफ्ट करके इसके अपोजिट साइड भेज देगा। ये होती है Walden inversion in case of Fischer projection. अब मान लीजिए कि आपको कुछ इस तरह से फिशर फॉर्म दिया जाए, C H three, hydrogen, bromine, hydrogen, deuterium and C H two C H three plus O H minus. Again हमें एस एन टू रिएक्शन कराना है। सेम हमें फिशर फॉर्म गिवन है, हमें फिशर फॉर्म में कराना है एस एन टू वॉल्डन इन्वर्जन। हमें पता है कि वॉल्डन इन्वर्जन होगा, हम सिर्फ इस बॉन्ड को छोड़ के बाकी सब बॉन्ड्स को एज इट इज सेम लिख देंगे, सिर्फ जो लिविंग ग्रुप है उनको छोड़ के, क्योंकि जो होना है इन्हीं बीच में होना है, बाकी सब जो प्लेन में लाई करते हैं उनसे हमें कोई इफेक्ट नहीं करते हैं। O H, S N two, Walden inversion, back side attack, back side attack करेगा क्योंकि ब्रोमीन अगर इस साइड है तो ये अपोजिट साइड से अटैक करेगा, ब्रोमीन निकल जाएगा, तो ओ एच हमारा इस साइड आएगा, हाइड्रोजन शिफ्ट करके इस साइड आ जाएगा। ये हमारा आंसर होगा फॉर दिस क्वेश्चन। ये एग्जाम्पल समझ में आया आपको? आइए फर्दर और आगे बढ़ते हैं। अब जो है फिशर फॉर्म, हम एक बार एस एन वन के लिए भी बात कर लें कि अगर S N one reaction Fischer form में हो तो उस इन दैट केस क्या होगा। एक बेसिक क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे हम फिर से। ये हमारा सी एच थ्री, ये फिनाइल, ये क्लोरीन एंड ये हाइड्रोजन प्लस एक न्यूक्लियोफाइल ओ एच माइनस। हम ओ एच माइनस मान लेते हैं, कोई ये बड़ी बात नहीं, कोई और भी हो सकता है। एक सॉल्वेंट आपको एज्यूम करना है तो कर लीजिए। लेट से हमने मान लिया एक मेथनॉल पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट जो एस एन वन रिएक्शन को फेवर करे। तो अब बात आती है कि इसमें अब हमें पता है कि इसमें दो प्रोडक्ट फॉर्म होंगे, तो दो प्रोडक्ट जो फॉर्म होंगे हम बना लेते हैं, दो प्लस, एक ए होगा एक बी होगा। अब मैंने आपको बताया कि जो एस एन वन रिएक्शन होगी इसमें एक बार जिधर से लिविंग ग्रुप जा रहा है उसी साइड से जो न्यूक्लियोफाइल है वो ऐड होगा। मतलब ये सी एच थ्री और हाइड्रोजन मैंने आपको बताया कि इन दोनों से कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ इन्हीं से मतलब होता है लिविंग ग्रुप और उसके अपोजिट साइड जो प्रेजेंट है। अब एक मैंने आपको बताया कि जिस साइड से लिविंग ग्रुप निकलेगा सेम उसी साइड से न्यूक्लियोफाइल आके अटैक मतलब ऐड हो जाए। एक ये हो गया। दूसरा क्या बनेगा, दूसरा ये बन सकता है कि अपोजिट साइड से अटैक करे। जी हाँ, जैसा हम एस एन टू में बना रहे थे, एक प्रोडक्ट हमारा एज इट इज उस तरह का बनेगा कि सी एच थ्री हाइड्रोजन, अब क्या हो ओ एच माइनस जो है इसके अपोजिट साइड से अटैक करे, तो ये सी एल इस साइड है तो ओ एच इस साइड से अटैक करे, तो ओ एच हमारा राइट साइड आ जाएगा जिस साइड से अटैक करेगा, और फिनाइल इसके अपोजिट साइड को भेज देगा। ये हमारा बी होगा। एंड अगेन ए और बी जो होंगे इनेंशियोमर्स ऑफ ईच अदर होंगे, इनेंशियोमर्स ऑफ ईच अदर होंगे। आइए एक और एग्जांपल डिस्कस करते हैं। C H three, C H three, chlorine, hydrogen, phenyl and deuterium plus, इस बार हमने एक आर ओ माइनस को न्यूक्लियोफाइल लिया। इस बार ये जो है आर ओ माइनस हमारा न्यूक्लियोफाइल है और रिएक्शन जो है एस एन वन होना है। अगेन दो प्रोडक्ट फॉर्म होंगे, हमें बाकी सारे एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स को सेम रखना है एक्सेप्ट लिविंग ग्रुप के opposite side and leaving group को। दोनों ही कंपाउंड्स में हमारा बाकी सब मॉलिक्यूल सेम पोजीशन पर होंगे। अब इसमें दो प्रोडक्ट फॉर्म होंगे, एक इसके साइड से अटैक करे एंड एक इसके अपोजिट साइड से अटैक करे। हमने क्या होना कि एक जिस साइड से निकल रहा है उसी साइड से अटैक कर लिया, तो सी एच थ्री जिधर से सी एल निकला उसी साइड से ओ आर आके ऐड हो गया, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल जो है ये आर ओ माइनस, इसमें जो अटैकिंग स्पीसीज है वो ओ है, तो ये ओ आर ही होगा, ईथर फॉर्म होगा बेसिकली। अब दूसरा क्या हो, दूसरा हो सकता है कि ये अपोजिट साइड से अटैक करें, तो सी एल राइट साइड है तो अपोजिट साइड मतलब ये लेफ्ट में जाके अटैक करें और सी एच थ्री को अपोजिट साइड भेज दें, तो ये हमारा प्रोडक्ट होगा ए, ये प्रोडक्ट हमारा बी।
क्या मेरी बात इसमें क्लियर है? तो कुछ इस तरह की stereochemistry of S N one reaction होगी in case of Fischer form. अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको और बता दूँ, ऑल्दो इसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है यहाँ पर, बट अगर आपको हो सकता है कि ये फिशर फॉर्म आपको ईजी लग रहा हो एंड wedge dash फार्मूला आपको डिफिकल्ट लग रहा हो, तो आपको अगर कोई मॉलिक्यूल wedge dash में गिवन है तो आप उसको फिशर में कन्वर्ट करके आंसर अपना लेके एंड फर्दर उस जो प्रोडक्ट आएगा उसको आप wedge dash फार्मूला में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एक मान लीजिए wedge dash, बेसिकली हम कन्वर्जन में आपको सिखाने जा रहा हूँ कि ये सी एच थ्री है, ये हाइड्रोजन है, ये अबव द प्लेन एक ड्यूटेरियम है and below the plane chlorine है। इसको हमें wedge dash फार्मूला में गिवन है और इसको हमें फिशर फार्मूला में कन्वर्ट करना है। तो हमें पता है कि ये wedge dash फार्मूला कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं और फिशर फार्मूला कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। क्योंकि एक ही सेंटर है कार्बन का तो हम एक ही सेंटर बनाएंगे। इसमें दो सेंटर्स हैं, यहाँ पर एक ही है तो हम यहाँ पर एक ही बनाएंगे। अब बात आती है कि जो बॉन्ड्स हैं जो प्लेन में लाई करते हैं, जो प्लेन में ही बॉन्ड्स हैं, उनको हम जो ऊपर के साइड है ऊपर लिख देंगे, जो नीचे के साइड है वो हम नीचे लिख देंगे। जैसे ये सी एच थ्री ऊपर है तो हमने सी एच थ्री ऊपर लिखा, हाइड्रोजन नीचे के साइड है तो इसको हमने हाइड्रोजन को नीचे रखा। अब डिस्कशन आते हैं कि ड्यूटेरियम और क्लोरीन को क्या करें। तो आप इतना अगर ध्यान में रख सके तो ज़रूर ध्यान में रखें कि जो अबव द प्लेन है, बिफोर दैट एक और चीज़ बता दूं आपको कि ये जो साइड है, जो हमेशा एक साइड ऐसा होगा जो प्लेन के लाई करने वाले मॉलिक्यूल्स के बीच का एंगल जो होगा उसे हम कैविटी का नाम देते हैं। ये कैविटी जिस भी साइड होगी, या आइदर लेफ्ट होगी आइदर राइट होगी। अगर ये लेफ्ट है तो अबव द प्लेन वाली ग्रुप लेफ्ट साइड जाएगी एंड बिलो द प्लेन वाली इसके अपोजिट जाएगी। ये हमारा कन्वर्जन हो गया फिशर फॉर्म में। इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है कैविटी। आपको कैविटी का अगर डिसीजन आ गया और आपको पता है कि अबव द प्लेन ये वाली ग्रुप है, तो आपको अबव द प्लेन वाले ग्रुप उसी साइड लगाना है जिस साइड आपकी कैविटी प्रेजेंट हो। अगर कैविटी हमारी लेफ्ट साइड प्रेजेंट है, इन दिस केस ये लेफ्ट साइड है, तो ये ड्यूटेरियम जो अबव द प्लेन वाला है वो लेफ्ट साइड आया, देखिए, एंड जो क्लोरीन है इसके अपोजिट साइड गया। एक दो और एग्जांपल्स मैं आपको कराता हूँ।
Let's say हमारा कुछ इस तरह से है, C H three hydrogen and this is hydrogen and this is phenyl. अब ये मॉलिक्यूल है, ये wedge dash फार्मूला में हमें गिवन है और इसे हमें fischer formula में कन्वर्ट करना है। तो अगर आप देखें तो फ़िलहाल के कैविटी जो है, ये मैंने आपको बताया कि जो प्लेन में लाई करते हैं, जो प्लेनर हैं, उनके बीच का एंगल जो कैविटी होगा, ये हमेशा कैविटी प्रेजेंट होगा। जब भी wedge dash फार्मूला आपको दिया जाए तो ये कैविटी हमेशा प्रेजेंट होगा। तो ये कैविटी है, आदर हमें लेफ्ट साइड में रखना है या तो राइट साइड में रखना है। तो क्यों ना हम इस मॉलिक्यूल को कुछ इस तरह से रोटेट कर दें, बस थोड़ा सा 90 डिग्री के अबाउट। अगर हम थोड़ा सा रोटेट करें तो ये कुछ इस तरह से होगा। हाइड्रोजन हमारा यहाँ पर होगा, हाइड्रोजन हमारा यहाँ पर होगा। सी एच थ्री हमारा ऊपर की तरफ है तो हमने सी एच थ्री ऊपर रखा। फिनाइल हमारा नीचे है, मतलब बिलो द प्लेन है, तो हमने नीचे रखा। अब इससे क्या होगा, इससे आपको ये डिसाइड करने में आ जाएगा कि कौन ऊपर होंगे कौन नीचे होंगे। अब आप इसका कन्वर्जन आसानी से कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन ऊपर है, हाइड्रोजन ही नीचे भी है, कैविटी हमारा लेफ्ट साइड है, तो अबव द प्लेन वाला जो ग्रुप होगा वो लेफ्ट साइड जाएगा और बिलो द प्लेन वाला इसके अपोजिट जाएगा। ये हमारा कन्वर्जन हो गया फिशर फॉर्म में। एक और एग्जांपल देखते हैं जिसमें दो सेंटर्स हों। ये हम आर वन ले लेते हैं जनरल वैल्यू, एक आर टू, इस पे सी एच थ्री है, हाइड्रोजन है, यहाँ पर हाइड्रोजन है और यहाँ पर सी एच थ्री। अब इसका कन्वर्जन हमें फिशर फॉर्म में करना है। अब आप देखिए यहाँ पे भी दो सेंटर्स आ चुके हैं, हमने भी दो सेंटर्स बना दिया। अब जो एबव है हम एबव रखेंगे, जो बिलो है उसको हम बिलो रखेंगे। आर वन सबसे ऊपर दिखा हमें, हमने आर वन को सबसे ऊपर रखा, आर टू को हमने सबसे नीचे रखा। अब कैविटी आती है। अब cavity in this case left side है, अगर लेफ्ट साइड है तो above the plane, above the plane ये वाली ग्रुप होती है जो इस तरह से रिप्रेजेंट की जाती है सॉलिड लाइन से।
तो ये अबव द प्लेन वाली हमेशा कैविटी की साइड जाएगी, तो सी एच थ्री कैविटी की साइड में गया, हाइड्रोजन इसके अपोजिट गया, ये वाला काम हो गया हमारा। इन दिस केस अब जो कैविटी है हमारी राइट साइड शिफ्ट हो गई है, in this case right side cavity है, तो अबव द प्लेन वाले ग्रुप अब राइट साइड जाएगी। अबव द प्लेन में क्या है, हाइड्रोजन है, तो हाइड्रोजन हमारा राइट साइड जाएगा एंड सी एच थ्री हमारा लेफ्ट साइड जाएगा, जस्ट इसके अपोजिट। ये हो गया हमारा कन्वर्जन फिशर फॉर्म में। क्या मेरी बात आपको समझ में आई है? और अगर आई है तो एक कन्वर्जन आप मुझे करके बता दें। ताकि मेरे मन को भी संतुष्टि हो जाए कि आपको समझ में आया है। अब आप इसे अपने से ट्राई करें, आप इसको पॉज करके आप इसको ट्राई कर सकते हैं। आइए हम डिस्कशन स्टार्ट करते हैं इसका। अब अगेन आप देखें तो इसकी कैविटी डाउन साइड है एंड अप साइड है, तो इसको हम फर्दर आइदर लेफ्ट साइड करेंगे या राइट साइड करेंगे। अब आप इसके पास दो चॉइसेस हैं, आप इस मॉलिक्यूल को इस तरह से भी रोटेट कर सकते हैं। अगर आप इस तरह से रोटेट करेंगे तो कुछ इस तरह से फॉर्म होगा कि सी एच थ्री सबसे ऊपर चला जाएगा, ये वाली सी एच थ्री सबसे नीचे आ जाएगी। क्लोरीन हमारा ऊपर है तो ऊपर ही रहेगा, हाइड्रोजन हमारा नीचे है तो नीचे ही रहेगा। इनका पोजीशन कोई डिफरेंस नहीं होगा, हाइड्रोजन हमारा ऊपर था ऊपर ही रहेगा, क्लोरीन हमारा नीचे था नीचे ही रहेगा। एक ये हो सकता है, दूसरा ये भी तो हो सकता है कि इस सी एच थ्री को हम रोटेट कर दें। अगर हम इस सी एच थ्री को रोटेट करेंगे तो जो हमारा मॉलिक्यूल बनेगा वो ये बनेगा कि सी एच थ्री जब आएगा तो सी एच थ्री ऊपर गया, ये सी एच थ्री नीचे आया, हमारा हाइड्रोजन इसमें ऊपर था, क्लोरीन हमारा नीचे था। इस वाले ग्रुप में जो यहाँ शिफ्ट हुआ कुछ इस तरह से, जब हम रोटेट किए इसको इधर से तो क्लोरीन हमारा ऊपर था, हमने ऊपर रखा, हाइड्रोजन हमारा नीचे था, हमने हाइड्रोजन रखा, एज इट इज सेम रखा। हम क्या करते हैं बस सिर्फ इन दोनों का रोटेट कर देते हैं थोड़ा मॉलिक्यूल, ताकि हमारी जो कैविटी है वो आइदर लेफ्ट साइड आ जाए और राइट साइड आ जाए।
इस मॉलिक्यूल जब हम रोटेट किए तो ये सी एच थ्री यहाँ से उठ के यहाँ कहीं आ गया तो सी एच थ्री, फिर हमने as it is same cavity की साइड बना दी, फिर सी एच थ्री हमारा बिलो था, ये बिलो आया, हमारा इसमें हाइड्रोजन ऊपर था, हमने हाइड्रोजन ऊपर रखा, सी एल नीचे रखा। सिमिलरली यहाँ पर क्लोरीन ऊपर था तो हमने क्लोरीन ऊपर रखा, हाइड्रोजन को नीचे रखा। ये बात हुई। अब हम इसका कन्वर्जन करेंगे फिशर फॉर्म में। अगेन इसमें दो सेंटर्स हैं, तो इससे पहले बिफोर कंक्लूजन आपको बता दूं को आप इस मॉलिक्यूल को इस साइड से रोटेट करें या इस मॉलिक्यूल को आप इस साइड से रोटेट करें, ये मॉलिक्यूल के रोटेशन से इसकी चेंजेस नहीं होने वाले, ये प्रोडक्ट हमेशा सेम ही देगा। आपको हो सकता है कि ऐसा लगे कि ये डिफरेंट आ रहे हैं, बट एक्चुअल में वो सेम होते हैं, क्योंकि वो थ्री डी स्पेस में डिफरेंट दिखते हैं हमें, बट एक्चुअल में वो सेम होते हैं। आप इस मॉलिक्यूल को इधर रोटेट करके इस कैविटी को इधर ला दें या इस कैविटी को इधर ला दें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बशर्ते हमारी जो कैविटी है वो left side and right side होनी चाहिए। आप इस इधर से रोटेट करें या इसको इधर से रोटेट करें, इट डजेंट मैटर। ये सी एच थ्री हमने माना कि हमने कुछ इस तरह से रोटेशन किया, इस बार इस तरह से सी एच थ्री सबसे ऊपर, सी एच थ्री सबसे नीचे, कैविटी हमारी लेफ्ट साइड आई, अबव द प्लेन वाली ग्रुप हमारी लेफ्ट साइड जाएगी, हाइड्रोजन अपोजिट साइड क्लोरीन जाएगा, क्योंकि क्लोरीन यहाँ पे अटैच्ड है सेम कार्बन से। अब आए यहाँ हमारा नेक्स्ट कार्बन पे, हम आए सेंटर पे, यहाँ पर कैविटी हमारी है राइट साइड, तो क्लोरीन जो अबव द प्लेन वाली ग्रुप जो है वो क्लोरीन है, तो क्लोरीन हमारी राइट साइड जाएगी और हाइड्रोजन हमारा लेफ्ट साइड जाएगा। तो ये हो गया हमारा Fischer form, Fischer form of this. I think आपको अब ये समझ में आ गया होगा, क्योंकि आई थिंक चार एग्जाम्पल्स हो गए या तीन हो गए, तीन चार जो भी हो गए। आइए एक और देख लेते हैं और उसके बाद हम फर्दर इसके from Fischer to wedge dash भी आपको मैं सिखा देता हूँ, ताकि आपको फिर कोई समस्या ना हो। इस बार मैंने वर्टिकल दे दिया है आपको कि सी एल है, ये सी एल है, C H three below the plane hydrogen, C H three below the plane hydrogen, और इसका कन्वर्जन हमें फिशर फॉर्म में करना है। आप काउंट करें, दो सेंटर्स हैं तो हमने भी दो सेंटर्स बना दिया। सी एल सबसे ऊपर है, हमने सी एल सबसे ऊपर रखा, सी एल सबसे नीचे रखा।
अब कैविटी हमारी लेफ्ट साइड है तो above the plane, above the plane वाले को हम सॉलिड से ये देख रहे हैं, सॉलिड लाइन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो अबव द प्लेन वाली ग्रुप हमेशा कैविटी के साइड से जाएगी, तो सी एच थ्री हाइड्रोजन इसके अपोजिट चला जाएगा। अब अगले कार्बन से जब हम शिफ्ट करेंगे तो इन दिस केस कैविटी जो राइट साइड है, अगर राइट साइड है तो अबव द प्लेन वाले ग्रुप राइट साइड जाएगी, दैट इज सी एच थ्री जो है हमारा राइट साइड जाएगा और हाइड्रोजन जो है वो हमारा लेफ्ट साइड जाएगा। ये हो गया हमारा फिशर फॉर्म। अब आइए इसका हम रिवर्स भी देख लेते हैं एक दो एग्जांपल्स। अगर हमें फिशर फॉर्म गिवन है हाइड्रोजन सी एल एंड ड्यूटेरियम, तो इसको हम फिशर फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करें। अब देखें, एक सेंटर है, हमने एक सेंटर बनाया, ये एक सेंटर बना दिया। सी एच थ्री हमारा सबसे ऊपर था, हमने सी एच थ्री ऊपर रखा है, एज इट इज सेम, इसका रिवर्स होगा जैसा हमने from wedge dash to Fischer किया था, जस्ट इसका रिवर्स होगा from Fischer to wedge dash. आप रिलेट करिएगा, सी एच थ्री सबसे ऊपर है, सी एच थ्री सबसे ऊपर है, ड्यूटेरियम सबसे नीचे है, हमने नीचे रखा। कैविटी हमारी लेफ्ट साइड है, हमने जो बनाया ये ग्रुप, इसमें हमने कैविटी लेफ्ट साइड रखा है। लेफ्ट साइड रखा है मतलब जो ग्रुप लेफ्ट साइड में होंगे वो अबव द प्लेन होंगे एंड जो इसके अपोजिट होगा वो बिलो द प्लेन होगा। आप इसको क्रॉस चेक करना चाहते हैं, क्रॉस चेक कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। फर्दर इसको फिशर फॉर्म में कन्वर्ट कर लीजिए, एज इट इज सेम आना चाहिए। सी एच थ्री सबसे ऊपर, ड्यूटेरियम सबसे नीचे। कैविटी हमारी लेफ्ट साइड है तो हाइड्रोजन लेफ्ट साइड आएगा, अबव द प्लेन है तो। और जो एल है, सॉरी यहाँ पर क्लोरीन होगा, नॉट एल, तो जो क्लोरीन है उसके अपोजिट जाएगा, क्लोरीन अपोजिट आया, एग्जैक्टली सेम प्रोडक्ट, मतलब ये कन्वर्जन हमारा बिल्कुल सही है, हंड्रेड टेन परसेंट। ये कन्वर्जन आपको समझ में आया? बिल्कुल समझ में आया होगा, क्यों नहीं आया होगा। अब आप इसको फर्दर आप नॉर्मल जैसे इन जनरल बुक्स वगैरह आते जाता है उस तरह से भी करते हैं। आप इसको अगर रोटेट कर दें तो सी एच थ्री यहाँ पर आ जाएगा, ड्यूटेरियम यहाँ पर आ जाएगा, हाइड्रोजन जो अबव द प्लेन है अबव द प्लेन रहेगा, जो क्लोरीन बिलो द प्लेन है वो बिलो द प्लेन रहेगा। बोथ आर सेम, बस शर्त क्या किया हमने थोड़ा रोटेट कर दिया इसको। इसका कन्वर्जन आप कुछ इस तरह से भी कर सकते थे, कैविटी आप इस साइड भी ले सकते थे। अब जरूरी थोड़ी है कि आप इसी साइड से बनाएं, आप इस साइड से भी बना सकते हैं। सी एच थ्री एंड यहाँ पर ड्यूटेरियम सबसे ऊपर सी एच थ्री है तो सी एच थ्री है, ड्यूटेरियम है। अब जो है जो कैविटी है जो हमारा वो राइट साइड है, तो राइट साइड वाला ग्रुप अबव द प्लेन जाएगा लाइक दिस, और जो लेफ्ट साइड होगा वो बिलो द प्लेन जाएगा। तो अब आप देखें तो ये C H three hydrogen deuterium chlorine, C H three और हाइड्रोजन प्लेन में लाई कर रहे थे, हाइड्रोजन और क्लोरीन एक अबव द प्लेन है, एक बिलो द प्लेन है। यहाँ पर C H three and hydrogen plane में ही लाई करते हैं, सी एल हमारा अबव द प्लेन है and hydrogen below the plane है। अब आपको लग रहा होगा कि सर ने एस एन वन में बताया था कि इस तरह के जब मॉलिक्यूल हो, जब एक अबव द प्लेन हो दूसरा बिलो द प्लेन हो, तो वो, वो जो है वो इनेंशियोमर्स हो जाते हैं। But in this case both are identical, not enantiomers, both are identical. कैसे? Let me tell you. इस प्लास्टिक मॉडल को आप देखें, क्योंकि पिछली बार भी मैंने आपको प्लास्टिक मॉडल से ही समझाया था, इस बार भी आप प्लास्टिक मॉडल को देखिए। ये जो है सी एच थ्री है, ये जो है ड्यूटेरियम है, ये कुछ इस तरह से है। इन दोनों के बीच का जो एंगल है ये, ये हमारी कैविटी है, और हाइड्रोजन जो है, जो हाइड्रोजन जो है ये ग्रीन वाला है जो हमारे प्लेन के ऊपर है, और जो क्लोरीन है वो बिलो द प्लेन है। क्या मेरी बात क्लियर आई? हमने रिलेट किया कि यहाँ पर सी एच थ्री है रेड वाली, येलो वाली ड्यूटेरियम है, हाइड्रोजन है हमारा अबव जो ग्रीन साइड है, एंड ये जो ब्लू है ये है हमारा क्लोरीन। अब ये तो ये वाली मॉलिक्यूल हो गई, ये वाली। अब अगर ये इस ये जो कैविटी है हमारी, ये जो कैविटी है इन दोनों के बीच का एंगल, इसी को हम कैविटी बोल रहे हैं। ये कैविटी जो है वो हमारी लेफ्ट साइड है। अब हम ये हाइड्रोजन जो है अबव साइड है। अब अगर हम कैविटी के साइड को जस्ट अपोजिट करें, इन दिस केस कैविटी हमारी लेफ्ट साइड थी, इन दिस केस कैविटी हमारी राइट साइड है। कैविटी जब हमारी लेफ्ट साइड थी तो ये हाइड्रोजन हमारा अबव द प्लेन था, एज इट इज सेम, आप देख सकते हैं। और क्लोरीन भी हमारा बिलो द प्लेन था, ये बिलो द प्लेन जा रहा है। अगर आप इसी मॉलिक्यूल को इस तरह से रोटेट करें लाइक दिस, कि कैविटी हमारी जो सी एच थ्री और ड्यूटेरियम की थी, यहाँ पर आप इस तरह से मैच करें कि सी एच थ्री और ड्यूटेरियम के बीच की अब कैविटी हमारी राइट साइड आ गई। तो अब, अब देखें आप कि क्लोरीन जो है हमारा ऊपर की साइड आ गया, हमने कोई तोड़ मरोड़ नहीं किया, हमने कोई एटम्स का चेंज नहीं किया, एज इट इज सेम। हमने सिर्फ कैविटी जो हमारी लेफ्ट साइड थी, इन दिस केस हमारी कैविटी जो लेफ्ट साइड थी हमने उसको रोटेट करके अब राइट साइड कर दिया। जब राइट साइड किया तो ये जो इस, इस समय क्लोरीन जो बिलो द प्लेन था हमारा, जो इस in this case below the plane था, अब वो हमारा रोटेट करता ही अबव द प्लेन आ गया एंड हाइड्रोजन जो है वो बिलो द प्लेन जाने लगा। तो क्या हमने इस मॉडल को थोड़ा सा भी इंटरचेंज किया एटम्स का? नहीं किया। एंड सिंस नहीं किया मतलब इन दोनों मॉलिक्यूल्स क्या हैं, सेम है, तभी तो सेम आ जा रहे हैं। In this case cavity same थी, सी एच थ्री ड्यूटेरियम के एंगल का जो ये एंगल है हमने कैविटी नाम दिया, जो लेफ्ट साइड में था, तो hydrogen in this case above side था, हाइड्रोजन अबव है, क्लोरीन बिलो था, क्लोरीन हमारे पीछे के साइड जा रहा है जो इसे छुप जा रहा है। जब हम इसी को, जब हम कैविटी को जस्ट अपोजिट करेंगे, कुछ इस तरह से रोटेट कर देंगे, तो क्लोरीन जो हमारा बिलो के साइड था वो देखिए धीरे धीरे उठ के ऊपर के साइड आ रहा है और हाइड्रोजन जो ऊपर था वो नीचे जा रहा है। क्लोरीन हमारा ऊपर आया, हाइड्रोजन हमारा नीचे गया। इसीलिए ये मॉलिक्यूल जो ये दोनों हमने फॉर्म किया आइडेंटिकल है। इसलिए आप इस बात से बिल्कुल ना डरें कि ये जो कैविटी हम लेफ्ट साइड बनाएं या राइट साइड बनाएं, इट डजेंट मैटर, जो आपका फॉर्मेशन होगा वो एग्जैक्टली सेम होगा। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। मैंने पूरी कोशिश की आपको ये समझाने के लिए कि ये दोनों आइडेंटिकल हैं। आइए अब और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। लेट्स से ये हमारा एक एग्जाम्पल है कि अबव द, सॉरी मैं फिशर टू wedge dash बता रहा था ना कि सी एच थ्री है and this is phenyl, this is bromine and this is iodine. इसका कन्वर्जन हमें करना है wedge dash फॉर्म में। अगर हमें wedge dash फॉर्म में करना है तो हम कैविटी को लेफ्ट साइड भी रख सकते हैं, राइट साइड भी रख सकते हैं, ये आपके ऊपर है। आपको जो अच्छा लगे, आपको अगर लेफ्ट अच्छा लगता है तो आप लेफ्ट करिए, राइट अच्छा लगता है तो राइट करिए, बशर्ते कैविटी और उस साइड का जो एटम्स आएंगे उस बात को आपको ध्यान रखना होगा। अगर आप कैविटी को लेफ्ट साइड रखते हैं, ये कैविटी को अगर आप लेफ्ट साइड रखते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो अबव हैं वो बिलो हैं उनको हम एज इट इज सेम लिख देते हैं। जो कैविटी हमारी लेफ्ट साइड है तो लेफ्ट वाला ग्रुप हमारा अबव द प्लेन जाएगा एंड जो इसके अपोजिट होगा वो बिलो द प्लेन जाएगा। एंड अगर हम कैविटी लेफ्ट साइड लेंगे तो जो लेफ्ट साइड वाला ग्रुप है वो अबव द प्लेन जाएगा एंड आयोडीन जो है वो बिलो द प्लेन जाएगा। अगेन सेम, अगर आप इनका प्लास्टिक मॉडल बनाकर अगर चेंज करेंगे, प्लास्टिक मॉडल इसलिए समझाया जाता है कि आप एक्चुअल एज्यूम कर सकें, आप इमेजिन कर सकते हैं कि वो किस तरह से होगा। ये सी एच थ्री हमने ऊपर रखा, बी आर नीचे रखा, तो हमारा ये दोनों ही मॉलिक्यूल एग्जैक्टली सेम है, देयर इज नो डिफरेंस। आपको ये समझ में आया होगा, आई थिंक आपको ये कन्वर्जन भी समझ में आया होगा from Fischer form to wedge dash form. आइए एक दो एग्जाम्पल्स हम और देख लेते हैं। इस बार हमने दो सेंटर्स ले लिया, C H three, C H three, hydrogen, C L, hydrogen and C L. इसका कन्वर्जन हमें, ये बेसिकली फिशर फॉर्म है एंड फिशर फॉर्म है, इसको हमें कन्वर्जन करना है wedge dash फॉर्म में। हमें wedge dash फॉर्म में इसका कन्वर्जन करना है। दो सेंटर्स है तो हमें दो सेंटर्स बनाना होगा कुछ इस तरह से, एक ये हो गया, एक ये हो गया। सी एच थ्री सबसे ऊपर है, हम सी एच थ्री सबसे ऊपर रखेंगे एंड एक सी एच थ्री सबसे डाउन है तो हम डाउन रखेंगे। इन दिस केस कैविटी, अगर हम इस कार्बन की बात करें, इस वाले कार्बन की, तो कैविटी हमारी लेफ्ट साइड है, तो ये लेफ्ट वाला ग्रुप अबव द प्लेन जाएगा, राइट साइड वाला ग्रुप बिलो द प्लेन जाएगा। फर्दर जब हम आगे बढ़ेंगे तो ये इस वाले कार्बन पर हम देखें तो कार्बन की ये जो है कैविटी हमारी राइट साइड आ रही है। कैविटी अगर राइट साइड आ रही है तो राइट साइड वाला ग्रुप अबव द प्लेन जाएगा, मतलब क्लोरीन यही राइट साइड है तो ये अबव द प्लेन जाएगा और हाइड्रोजन बिलो द प्लेन जाएगा। ये हो गया हमारा wedge dash फॉर्म। ये वर्टिकल फॉर्म है, आप इसको हॉरिजॉन्टली रोटेट कर सकते हैं लाइक दिस। जब आप रोटेट करेंगे तो कुछ इस तरह से होगा कि ये सी एच थ्री आपका यहाँ आ जाएगा और ये वाली सी एच थ्री अब घूम के यहाँ आ जाएगी। जो अबव द प्लेन रहेगा वो अबव द प्लेन ही होगा, इनका कोई डिफरेंस नहीं होगा रोटेशन से। ये क्लोरीन, ये क्लोरीन एंड ये हाइड्रोजन। ये हो गया हमारा Fischer form. As simple as that. अगर समझ में आ जाए तो कोई डिफिकल्टी नहीं है, और ना समझ में आए तो बिलीव मी, ये जो कन्वर्जन है from Fischer to wedge dash and wedge dash to Fischer इतनी आसानी से किसी को नहीं समझ में आते। अगर आपको आ गया ये आपके लिए अचीवमेंट है, बिलीव मी।
ये बात सारे क्लियर हुई। एक एग्जांपल मैं करा देता हूँ जिसमें हम wedge dash to Fischer form convert कर लेते हैं। लास्ट दो तीन मिनट एज इट इज इसका कोई इतना इंपॉर्टेंट रोल नहीं है, मैं एक, एक प्रैक्टिस के लिए आपको करा दे रहा हूँ जिसमें हम तीन सेंटर्स ले रहे हैं, ऊपर सी एच थ्री, नीचे भी सी एच थ्री, इसमें अबव साइड है क्लोरीन, बिलो साइड है ब्रोमीन, इसमें जो है अबव साइड है वो ब्रोमीन, बिलो साइड क्लोरीन, और यहाँ पर सी एच थ्री और यहाँ पर है हाइड्रोजन। इसका कन्वर्जन हमें बेसिकली फिशर फॉर्म में करना है। तीन सेंटर्स हैं तो हमें भी तीन सेंटर्स बनाने होंगे। तीन सेंटर्स हमने बना लिए, one two and three, one two and three. C H three सबसे ऊपर, तो हमने सी एच थ्री सबसे ऊपर रखा, सी एच थ्री बिलो है तो हमने सी एच थ्री बिलो रखा। अब फर्दर हम ऊपर से नीचे आएंगे, फर्स्ट सेंटर कैविटी हमारी आई लेफ्ट साइड, तो अबव द प्लेन वाले ग्रुप राइट लेफ्ट साइड, और जो इसका अपोजिट पी आर जाएगा। अब जब हम आगे बढ़ेंगे तो ये सेकेंड सेंटर, इसमें कैविटी हमारी राइट साइड है तो अबव द प्लेन वाले ग्रुप राइट साइड जाएगा, ब्रोमीन राइट साइड जाएगा, क्लोरीन लेफ्ट साइड जाएगा। फर्दर हम आगे बढ़ेंगे, थर्ड सेंटर कैविटी हमारी राइट साइड, तो सी एच थ्री जो अबव द प्लेन ग्रुप होंगे वो हमेशा कैविटी के साइड में जाएंगे, तो कैविटी हमारा सिंस राइट साइड है तो सी एच थ्री जो अबव द प्लेन है वो हमारा राइट साइड जाएगा एंड जो हाइड्रोजन है इसके अपोजिट जाएगा। ये हो गया हमारा Fischer form of this given wedge dash formula या फिर wedge dash फॉर्म। समझ में आया होगा। ये थारी, ये सारी चीज़ें थी हमारी stereochemistry of S N one S N two के बेसिस पर। मैंने काफ़ी आगे तक भी आपको बता दिया ताकि आपको अगर कहीं कुछ एक सिमिलरली हो सकता है कि एक सेंटर के बजाय दो या तीन सेंटर्स के बेसिस पर मिल जाए तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। हम मैंने आपको कन्वर्जन भी सिखाया। अगर आपको एस एन वन की Stereochemistry अगर फिशर फॉर्म में अच्छी लगती है तो आप wedge dash फिशर में पहले रिएक्टेंट को कन्वर्ट कर ले, उसके बाद फर्दर आप रिएक्शन करा लें, वो आपके ऊपर है। अगर wedge dash और फिशर दोनों समझ में आया तो ये आपके लिए और अच्छी बात है। अगर फिशर फॉर्म में आया तो भी अच्छा क्वेश्चन, अगर wedge dash फॉर्म में आया तो भी बढ़िया क्वेश्चन। तो यहाँ पर हमारा stereochemistry of S N one and S N two reaction ख़त्म होता है। एक लास्ट जो है मैं डिस्कस कर लेना चाहूँगा कायरलिटी थोड़ा और अच्छे से, तो आइए पाँच मिनट का है बस टॉपिक, उसको हम डिस्कस कर लेते हैं।
तो अगर हम chirality of any chiral carbon centre की अगर हम बात करें कायरलिटी को, तो कायरलिटी ऑफ कार्बन, आप बस इतना ध्यान दें कि किसी भी कार्बन से चार डिफरेंट अगर ग्रुप अटैच्ड हैं तो वो कार्बन जो होगा वो कायरल होगा। हम इसको स्टार मार्क करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये हाइड्रोजन, ये ड्यूटेरियम, ये क्लोरीन, ये ब्रोमीन, ये सेंटर कैसा होगा? कायरल सेंटर होगा। Another example, C H three, hydrogen, C H three and chlorine, क्या ये सेंटर कायरल होगा? बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि ये और ये ग्रुप सेम है। मैंने आपको बताया कि A B C D all should be equal, sorry all should be different, तो ये हमारा कायरल सेंटर नहीं होगा। एक और देख लेते हैं, let's say hydrogen, chlorine, bromine, fluorine, ये कायरल सेंटर होगा? बिल्कुल होगा। एक साइक्लिक कंपाउंड देख लेते हैं, क्लोरीन एंड यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, क्या ये कायरल सेंटर होगा? आइए देखते हैं। ये वाले ग्रुप और ये वाले ग्रुप तो सेम है, बट अगर ये वाले ग्रुप और ये वाले ग्रुप को देखें तो ये सेम है। तो आगे हम एक और कदम आगे बढ़ते हैं, क्योंकि अभी और भी सेंटर्स मतलब और भी कायरल सॉरी कार्बन से जो है ये प्रेजेंट है। फर्दर आगे बढ़ेंगे तो ये और ये, ये भी दोनों सेम है। फर्दर आगे बढ़ेंगे तो ये दोनों कॉमन पॉइंट आ रहा है। तो ये जो सेंटर है अगर हम इसके थ्रू एक लाइन खींचे तो जो अबव है वो बिलो है, मतलब ये दोनों सेम है, तो ये दोनों सेम है तो ये कायरल सेंटर नहीं होगा। अगर हम इसकी बात करें कि क्लोरीन, यहाँ पर हाइड्रोजन और यहाँ पर हम ब्रोमीन लगा दें एक साइड, तो अगर हम देखें तो ये अलग है, क्लोरीन एक हाइड्रोजन अलग है, ये तो कार्बन ही है। अगर हम इस साइड देखें तो इस पर बी आर अटैच्ड है और इस साइड दो हाइड्रोजन अटैच्ड है, दो हाइड्रोजन अटैच्ड है, इस पर एक हाइड्रोजन एक बी आर है, मतलब ये वाली साइड और ये वाली साइड अलग है। This one and this one is entirely different, मतलब ये जो इस कार्बन से चार जो डिफरेंट डिफरेंट एटम्स या ग्रुप्स अटैच्ड है, that's why this chiral, this carbon is chiral, ये कायरल होगा। इस तरह से हम कायरलिटी चेक करते हैं। और इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके सिलेबस में कुछ नहीं है फिलहाल के लिए। जो इम्पोर्टेंट थी वो Stereochemistry थी, वो हमने अच्छे से डिस्कस कर ली।
तो फर्दर आप रिवाइज करते रहें, क्योंकि ऑर्गेनिक chemistry आपको रिवीजन से ही समझ में आएगा, बिलीव मी। अगर आप रिवीजन करते रहें तो ऑर्गेनिक chemistry ही सबसे ईजी chemistry होगी आपके लिए। एंड अगर आपने रिवाइज नहीं किया टाइमली तो ये भी जान लें कि ऑर्गेनिक chemistry ही सबसे टफ, अ, chemistry हो जाएगा आपके लिए। तो मेरा सजेशन यही होगा कि जितनी भी चीज़ें आपको बताई जाती हैं आप उन्हें जब भी टाइम मिले एक बार रिवाइज ज़रूर किया करें एंड लिख लिख कर हो सके तो ज़रूर करें, क्योंकि इससे ही ऑर्गेनिक chemistry आपको समझ में आती है। तो आज के लिए हम यहीं पर अपना वीडियो को समाप्त करते हैं। मिलते हैं अपने अगले लेक्चर में और फर्दर अपने haloalkane and haloarene chapter को कंटिन्यू करेंगे। Till that, thank you so much.